नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel PFP में। आज हम कुछ ऐसे stocks के बारे में बात करने वाले हैं जो कि पिछले कुछ दिनों से बहुत ही अच्छा परफॉर्म करते हुए नजर आ रहे हैं और इतना ज़्यादा भाग चुके हैं कि ओवरबॉट कंडीशन में चले गए हैं, जहां से करेक्शन की संभावनाएं बढ़ जाती है, गिरावट की संभावनाएं बढ़ जाती है। तो ऐसे stocks में फ्रेश खरीदारी करने से पहले हमें दो बार ज़रूर सोचना चाहिए कौन से स्टॉक है, चार्ट पर क्या दिखाई दे रहा है, इन सभी चीज़ों के बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। कुछ बेहतर जानना चाहते हैं, कुछ बेहतर सीखना चाहते हैं, स्विंग ट्रेडिंग के रिकमेंडेशन पाना चाहते हैं तो एज अ मेंबर हमें ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हैं। सबसे पहला स्टॉक है फाइजर और आज हम इस वीडियो में stocks के बारे में चर्चा करेंगे। आपको ज़्यादातर stocks फार्मा सेक्टर के ही दिखाई देंगे क्योंकि वो सेक्टर बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है। उसका एक रीज़न है क्योंकि पहले से काफ़ी ज़्यादा डाउन ट्रेंड हमें फार्मा सेक्टर में देखने को मिला और उसके बाद कोविड का सेकेंड वेव आया जिससे फार्मा सेक्टर को एक बूस्ट मिल गया और वैसे ही करेक्शन तो हो ही चुका था, बाउंस बैक की ज़रूरत भी थी और यहाँ पर एक न्यूज़ भी आ गई है, कोविड केसेस की सिचुएशन खराब हो गई तो फार्मा सेक्टर के लिए अच्छी न्यूज़ हो गई और यहाँ पर अच्छी तेज़ी हमें देखने को मिल रही है। फाइजर में फिलहाल ही हमने इन्वेस्टमेंट किया था 4500 के आसपास और कुछ ही दिनों में इतना भाग गया कि 5200 तक हमें स्टॉक जाता हुआ नजर आया है। ओवरबॉट कंडीशन दिखाई दे रही है। आरएसआई का नंबर 79.45 है जो कि ऑफकोर्स बहुत ही महंगा दिखाई दे रहा है। तो टेक्निकली यहां पर हमें गिरावट की संभावनाएं बढ़ जाती है। इसके रेजिस्टेंस के बारे में बात करें तो वो भी बहुत ही नजदीक आ चुका है। 5500 का लेवल पहले भी एज ए रेजिस्टेंस दिखाई दिया, स्टॉक जब भी उसके ऊपर गया तो यहाँ पर हमें गिरावट दिखाई पड़ी थी। तो टेक्निकली यहाँ पर काफी ज्यादा रेजिस्टेंस और ओवरबॉट सिचुएशन हमें दिखाई पड़ रही है। नेक्स्ट स्टॉक है सिप्ला, जहां पर सिमिलर काइंड ऑफ तेजी हमें दिखाई पड़ती है। स्टॉक तेजी से ऊपर जाता हुआ नजर आया। 750 के लेवल पर स्टॉक ने सपोर्ट लिया और उसके बाद तेजी से जो स्टॉक ऊपर गया है 950 तक पहुंचता हुआ नजर आया। एक महीने के अंदर अंदर 20% के शानदार प्रॉफिट हमें सिप्ला में दिखाई दिए हैं। तो ऑफकोर्स इतनी तेजी आई है तो यहाँ पर हमें सिचुएशन ओवरबॉट होती हुई नजर आई। आरएसआई का नंबर 77.4 है जो कि क्लियरली दर्शा रहा है कि स्टॉक बहुत ही ज्यादा ओवरबॉट सिचुएशन में चला गया है। नेक्स्ट स्टॉक है कैडिला हेल्थ केयर और यहाँ पर भी सिमिलर सिचुएशन है। 500 लेवल के लेवल 500 के लेवल से स्टॉक गिर रहा था और 425 के लेवल पर स्टॉक ने सपोर्ट लिया और उसके बाद एक शानदार तेजी आई। 425 से सीधा 525 पहुंच चुका है। एक महीना भी पूरा नहीं हुआ, 15-20 ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक इतना ज़्यादा दौड़ता हुआ नजर आया। तो ऑफकोर्स यहाँ पर भी हमें आरएसआई बहुत ही ज़्यादा ओवरबॉट सिचुएशन दर्शा रहा है। 73.28 का आरएसआई है और स्टॉक का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस भी है। अब यहाँ पर ये कोई छोटा मोटा रेजिस्टेंस भी नहीं है क्योंकि इसका जो पुराना ऑल टाइम हाई था वो लेवल बहुत ही नज़दीक दिखाई दे रहा है। तो आप देख सकते हैं इसका जो पुराना ऑल टाइम हाई था 550 का लेवल बहुत ही नज़दीक है। यहाँ पर टेक्निकली रेजिस्टेंस भी तगड़ा है और स्टॉक फिलहाल ओवरबॉट सिचुएशन में ट्रेड करता हुआ भी नजर आ रहा है।
नेक्स्ट स्टॉक है डिविस लैब और यहाँ पर भी सिमिलर काइंड ऑफ सिचुएशन आपको दिखाई देगी। 3850 के आसपास के लेवल से स्टॉक में गिरावट आई और 3260 के लेवल हमें दिखाई पड़े, लेकिन कुछ ही दिनों में स्टॉक में इतनी तेजी आई कि वापस उसी लेवल पर स्टॉक हमें ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन यहाँ पर भी सिचुएशन ओवरबॉट है, आरएसआई का नंबर 68 दिखाई दे रहा है। अभी तक ओवरबॉट नहीं हुआ है, लेकिन 68 बहुत ही स्ट्रांग नंबर है। अगर ये 70 के ऊपर चला जाता है तो ओवरबॉट सिचुएशन हमें आरएसआई में दिखाई पड़ सकती है और स्टॉक अपने इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पर भी ट्रेड कर रहा है। आप देख पाएंगे पहले भी 3900 पर स्टॉक ने दो बार रेजिस्टेंस फेस किया और उसके बाद नीचे आता हुआ नजर आया था और फिलहाल भी स्टॉक उसी लेवल पर ट्रेड करता हुआ नजर आता है। और जब स्टॉक ओवरबॉट होते हैं या फिर टेक्निकल रेजिस्टेंस के आसपास ट्रेड करते हैं तो ये सिचुएशन बहुत ही अनसर्टेन होती है। हम ये प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि यहाँ पर ब्रेकआउट होगा या फिर वापस स्टॉक नीचे आ जाएगा। तो ये जो कंडीशन है, ये जो प्राइस लेवल है, काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेन हमें दिखाई पड़ता है। औरोबिंदो फार्मा में भी सिमिलर काइंड ऑफ सिचुएशन है। हज़ार रुपए के लेवल से स्टॉक करेक्ट होकर आठ सौ रुपए के लेवल पर आ गया, लेकिन अच्छी रिकवरी आई और फिलहाल स्टॉक 950 के लेवल पर हमें करता हुआ नजर आता है। लेकिन इतनी तेजी आई है तो स्टॉक भी थोड़ा सा यहाँ पर स्ट्रांग हो गया, ओवरबॉट होने की कगार पर है। 67 का आरएसआई का नंबर हमें दिखा देता है और रेजिस्टेंस भी बहुत ही नज़दीक है। आप देख पाएंगे थाउजेंड रुपी का लेवल दो बार एज ए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हमें दिखाई दिया और स्टॉक फिलहाल उसी लेवल को अप्रोच करता हुआ नजर आता है। कोविड नाइन्टीन के सेकेंड वेव के कारण सिर्फ फार्मा स्टॉक जो दवाइयाँ बनाती है उसको ही फ़ायदा नहीं हुआ, जो डायग्नोस्टिक लैब चलाते हैं उनको भी बहुत ही फ़ायदा हुआ है और मेट्रोपोलिस भी उसी में से एक है। यहाँ पर भी हमें शानदार तेज़ी देखने को मिली। 2000 के लेवल से 1900 के लेवल से स्टॉक ऊपर गया। यहाँ पर हमने PFP मेंबर्स ने काफ़ी अच्छा पैसा भी बनाया। स्टॉक हमें 2500 तक जाता हुआ नजर आया और ओवरबॉट सिचुएशन में एंटर कर चुका है। आरएसआई का नंबर 70 प्लस चलता हुआ नजर आता है, तो क्लियरली यहाँ पर सिचुएशन ओवरबॉट हो चुकी है। तो यहाँ पर भी एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस तो नहीं है क्योंकि अभी फिलहाल ब्रेकआउट देखने को मिला है, लेकिन काफी ज्यादा सिचुएशन ओवरबॉट होती हुई नजर आई है। फिलहाल हमें फार्मा सेक्टर के अलावा एफएमसीजी सेक्टर में भी अच्छी तेजी देखने को मिली। अगर आपने देखा होगा तो एचयूएल की बात कर ले तो वो भी 2100 से 2500 के आसपास पहुंच चुका है। ब्रिटानिया भी काफ़ी ऊपर निकल चुका है, मैरिको भी काफ़ी ऊपर निकल चुका है। अच्छे स्टॉक्स में हमें अच्छी तेजी देखने को मिली है। तो डाबर में भी वहाँ पर पार्टिसिपेशन दिखाया, डाबर भी हमें पाँच सौ रुपये के लेवल से दौड़ता हुआ नजर आया है और 575 पर पहुंचता हुआ नजर आया। तो यहाँ पर भी सिचुएशन ओवरबॉट हो गई है। आरएसआई का नंबर आपके सामने है 72.8584 है, तो यहाँ पर भी सिचुएशन ओवरबॉट होती हुई नजर आई है। Last but not the least, हम जेएसडब्ल्यू स्टील को कैसे छोड़ सकते हैं, कैसे भूल सकते हैं, क्योंकि ये स्टॉक तो एकदम आग लग गई है। यहाँ पर पूरा का पूरा मेटल सेक्टर बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है, एक साइक्लिकल सेक्टर है और जैसे ही साइकिल घूमती है तो ये स्टॉक्स बहुत ही अच्छा परफॉर्म करते हुए नजर आते हैं। जेएसडब्ल्यू स्टील पिछले कुछ महीनों पहले, पिछ-, पिछले कुछ महीनों पहले क्या एक महीने पहले चार सौ रुपये के जोन में ट्रेड करा था, चार सौ साढ़े चार सौ पर जोन कर रहा था, यहाँ पर ट्रेड करा था, लेकिन फिलहाल स्टॉक 650 तक हमें जाता हुआ नजर आया। तो शानदार तेजी जेएसडब्ल्यू स्टील में हमें देखने को मिली। पूरा का पूरा मेटल सेक्टर बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है, लेकिन यहाँ पर भी सिचुएशन ओवरबॉट हो गई है। आरएसआई का नंबर 79.66 है, जो कि हाईली ओवरबॉट कंडीशन को दर्शा रहा है। तो ये कुछ ऐसे stocks हैं जहां पर ओवरबॉट यहां पर सिचुएशन दिखाई देती है। इसका मतलब ये नहीं है कि स्टॉक बुरे हो गए, स्टॉक क्रैश हो जाएंगे, लेकिन शॉर्ट टर्म में ऑफकोर्स आपको करेक्शन दिखाई पड़ सकता है। शॉर्ट टर्म में स्टॉक हमें नीचे आता हुआ नजर आ सकता है, तो यहां पर आपको खरीदारी की जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.